दोस्तो आज की वीडियो होने वाली है bar winding schedule पे एक simple सा beam है उसकी BVS करेंगे क्योंकि हमारी BVS की series continue है जो beam की आज BVS हम करने वाले हैं bar winding schedule करने वाले हैं उसका पहले drawing देख लो थोड़ा drawing समझ जाओगे फिर BVS करने में easy होगा rule easily समझ जाओगे सामने आप देख रहे हो यह जो beam है सामने जो देख रहे हो सबसे पहले यहाँ देखो यह हमारा पूरा beam है यह वाला पूरा beam आगया हमारा clear? तो इसमें जो आपको detail देखने हैं क्योंगी detail देखी रहेगी तो easily आप उसका BVS कर सकते हो तो सबसे पहले क्या देखना आप यहाँ पे यह जो इसकी length है वो है यहाँ से इसके center से यहाँ तक कितनी है? 2950 और यहाँ से इसके center से यहाँ इसके center तक वो है 5050 यह main चीच है इसको मैंने theoretical भी draw किया है लेकिन यहाँ देखा रहे हैं तो आप easily कर लोगे दूसरा यह जो column की width है यहाँ से यहाँ तक यह है 600 mm कितनी? 600 mm और यह भी 600 mm याद रखना जो जो चीजे बोल रहा हूँ बाकी आगे बताने ही वालों में लेकिन drawing reading भी आपके ओर यह यह भी है 600 mm अब भी इन्होंने development length जो है वो पहले ही करके दे दिये इसको मैं मिटा लेता हूँ पहले यह जो यहाँ देखना यह जो development length है 800 mm यह है यहाँ से लेके यहाँ तक यह क्या है? यह 800 mm यह और यह यह है इसकी development मतलब जो हमारा बार रहेगा अगर यह हमारा bottom का बार है तो यह जो पहले इन्होंने mention की है वो है 800 mm नहीं तो यह क्या होता है? यह इन्होंने कहा होता है कि आपको 50 dk साब से करने clear यहाँ clear हो गया अभी top bar देखने top bar में क्या कहा है इन्होंने top bar जो है जो सरिया यहाँ से शुरू हो रहा है मैं color change कर लूँ आपको थोड़ा और idea लगेगा यह देखना अभी जो मैं सरिया पर मार करूँ यह और यह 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 यहाँ तक यह जो सरिया है यह है हमारा 3 नग 20 डाय का 3 नग 20 डाय का confuse नहीं हो ना जो 3 किस 4 किसम के बार है उपर पहला जो main bar है देखना में draw कर रहा हूँ यह main bar यही confusion BVS में होती है जब पता नहीं जलता यह दो बार है दो डाया दो नग 20 डाया के यह main bar जो यहाँ से लेके यहाँ तक जाएगा clear जो यहाँ से लेके जहाँ तक जाएगा पूरा यहाँ से यहाँ तक अभी एक जो सरीया होगा वो यहाँ से शुरू होगा इससे और यहाँ तक जाएगा यह वाला तीन नग 16 के यह कून से है यह वाला है और यह जो जहाँ से यहाँ तक जाएगा वो है तीन नग 20 डायागा यह जब BVS करूँ के आप clear समझ जाओगे और bottom में क्या है bottom में simple है तीन नग 20 डायाग के तीन नग 20 डायाग के मतलब एक जो throughout क्या रहे के तीन नग 20 डायाग के इसमें आने वाला है यहाँ भी mention किया यहाँ भी mention किया दूसरा जो top extra रहेगा एक यह रहेगा तीन नग 20 डायाग के उपर वाले देखना जो 3 ये मैंने बोला था 3 डाया 16 के वो यहां से शुरू हो रहा है और यहां पर खत्म हो रहा है ये इसको में माग कर लेता हूँ ठीक है और इसका कहां से length कहां से मिलेगी हमें ये नीचे लिखिए है कि यहां से यहां तक 750 mm है और यहां से यहां तक 1200 प्ल होगे समझ जाओ गया और जो हमारा साइज है बीम का वो है 300 बाए 600 mm क्लियर ये क्लियर हो गया basic हमें जो जो चाहिए था वो हमें लगबग मिल गया अभी जब हम इसको theoretical में अभी ले जाता हूँ आपको वहां आप इसली समझ जाओगे हर चीज ठीक है यह आइडिया लगे आपको तो इसका BVS कर लेते हैं फिर कल जो BVS आएगा वो continuous beam कर रहेगा ये simple है ये easily आप समझ जाओगे शुरू करते हैं पूरा द्यान यहां रखोगे तो easily सीख जाओगे ठीक है जो हमने drawing देखी वो यहां मैंने बना दी है ठीक है ये आगया हमारी development length अभी drawing नहीं समझा सिधा मुद्दे पे आते हैं ये हमारा beam आ गया पहले जो जब BVS किया जाता है पहले mention आपको करना होता है कि किस location का बार है कितना डाय है तो ये हमने लिख दिया top bar main bar है ये main bar और उसमें क्या difference है main bar आ गया जो throughout आपका जाएगा ठीक है और main bar हमारा कितना है जैसे मैंने होगा और यहां तक जाएगा वो कितना है दो डाय है बीस नग अगर वो भूल कियो उसको भूल जाओ क्यूंकि यहां इसलिए draw किया है कि आप easily यहीं से समझाओ वो drawing भूल जाओ अगर नहीं समझाओ यहां से यहां तक main bar उन्होंने कहा है कि हमारा 20 डाय है दो नग तो यहा अगर mention किया 50D के साब से तो हमें क्या करना होता है 50 into D कितना है हमारा 20 डाय का सरी है into 20 तो हो गया 1000 mm तो हम तब उस condition में क्या करते हैं यहां यहां से यहां लेंथ रहेगी वो 1000 mm रहेगी लेकिन यहां पर इन्होंने mention किया है कि आपकी 800 रहने वाली है तो हमने पहले ही इसको 800 रख दिया इसको और इसको 800 रख दिया और फिर अभी उसको जितना दूर हो पाता है उतना ले जाता हूं मैं फिर दोनों चीजे समझ पा हो गया फिर यह जो है यह 8500 कहां से आया इसकी हमें cutting length निकालनी पड़ेगी तो वो आया देखो 300 300 कहां से आया हमारा जो सरीय है जो हम यहां एक मिले यहां मैं इसको draw कर लेता हूं आपको confusion हो लिए यहां से लेके यहां तक हमारी कितना distance है यह वाला फिर यहां से लेके इसके center तक यह वाला 2950 और दूसरा था 5050 यहां इसके center से यहां center तक और यहां center से यहां center तक अभी यहां देखना यह अभी इसकी यह हमें cutting length निकाल लिए यहां से लेके यहां तक वो कैसे निकलेगी वो देखो सबसे पहले यहां हमारा इसके center तक है यह तो यह वाले space भी हमें चाहिए मैंने यहां वहां आपको बताया था यह हमारा यहां से यहां कितना है column 600 mm तो हमारी spacing start भी है यहां से तो यह वाला कितना होगा 300 mm total 600 है यहां से हुआ है center to center distance है हर चीज़ का तो 300 तो यह आ गया 300 फिर यहां से यहां तक कितना distance है 2950 यह आगे 2950 प्लस फिर यहां से यहां तक कितना डिस्टेंस है इसके सेंटर तक वो है 5050 फिर यहां इस दर सेंटर तक है यह तो यह भी छेस होगा है तो 300 यह बचा तो 300 यह आ गया यहां तक क्लियर फिर दोनों तरफ से कवर माइनस कर देंगे 50 50 50 50 mm का हम बीम में कवर ले रहे हैं यहां से भी कवर माइनस होगा यहां से भी कवर माइनस होगा यब यह हो गया तो आगया हमारा 8500, कितना आगया, 8500 जब cover minus कल लिया, लेकिन अब भी इसकी निकाली है, हमें cutting length तो cutting length कैसे निकलेगी, cutting length आगये 8500, plus 800 800 plus 800 800 minus 2 bend है, एक जिन्होंने पहले part नहीं देखे हैं, उनको नहीं पता चल रहो का bend क्या हो रहा है, ये bend ये bend, तो 2 bend है into 90 degree का bend हो, तो कितना minus करते हैं, comment में ज़रूर लिखना हम करते हैं, 2D और अगर 135 degree का bend हो, comment में ज़रूर लिखना कितना minus करते हैं 2 into 20, ये हो गया इसको plus किया, minus 80 हो गया, और 1020 mm इसकी cutting length हो गयी यहां तक clear हो गया, cutting length हमें मिल गई अब ही चलते हैं, top extra के बारे में ठीक है, top extra कौन सा वाला top extra अब इसको easy हो जाएगा आपके लिए इसको मैं आगे रखूँगा इसको रखता हूँ यहां, तो आप देख लोगे पास में, top extra आ गया यह वाला, यहां से शुरू हो रहा है, और यहां तक जा रहा है यहां से शुरू हो के यह गया, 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 यहां तक यह मैं इसलिए ऐसे किया हूँ है, यहां तक एक top extra है, side वाला तो इसका cutting length कैसे निगलेगा, वो पहले नग कितने हैं, हमें लिखने है, top extra आप लिख दे सकते होगी, junction side, कौन से junction side, जो पूरी description दे देनी है, फिर लिखने है, कितने डायक है वो, यह लिखा हुए हमने, यहार है जो, यह है, तीन नग, बीस डायका, यहां भी लिखा हुए, तीन बीस डायका, तो जी हमने लिख दे है, तीन है, वो, बीस डायका है, और उसकी shape कुछ कैसे बनेगी, ऐसे और ऐसे, यहां से यह आ गया, और यहां तक वो जाएगा, ठीक, ऐसे बनेगी, develop length, हमें कहा हुआ, 800 mm रखनी है, तो 800 mm रख दी हमने, फिर, यह इसकी length, 50, 100 कैसे आएगी, यह समझो, इसके लिए आपको तक पहुँच गे, इसके center तक पहुँच गे, अभी यह वाला भी cover करने है हमें, क्योंकि हमें जाना है यहां तक, तो इसको cover करो, यह कितना है, 300, अभी हमें यहां से यहां तक distance, नीचे दिया हुआ है, जो मैंने starting map को दिया, वो कितना है, यहां हमारा वो आ गया, फिर अभी इसकी cutting length निकालते हैं, cutting length कैसे निकले है, 5100 plus 800, और एक ही bend है, कितना आ गया, minus 1 into 2D, 90 degree का bend है, तो वो गया, 5860 mm, और इसमें हमने cover minus कर लो, कर लो, करना है, नहीं करोगे, कोई दिक्कत नहीं है, अगर हम 50 mm का एक तरफ से cover minus करेंगे, वो आ जाएगा, 5810 mm, उसको हम cutting बोल देंगे, वो bend करके 3 ले आएगा, यहां तक clear हो गया, अभी क्या करना है, mid top extra, mid top extra कोन से, यह वाला, यहां से यो, जहां तक था, यह है, यह कितना था, 3 नग, 16 डायागे, कितने, 3 नग, 16 डायागे, तो हमने लिख दिया, mid top extra, 3 नग, 16 डायागे, clear, तो इसकी cutting length कितनी है, 2900, वो कैसे आई भाह आई, 2900 यह देखो, यहां से शुरू हो रहा है, तो नीचे हमें दिये हुए, 750 ड्राइंग बहुत easy थी, बहुत complicated ड्राइंग भी आती है, easy से समझा रहा हूँ इसलिए, 750 और यहां से यहां कितना है, 600, प्लस 1250, प्लस 300, तो कितना हो गया, 3900, 2900, तो यह आ गया, फिर एक टॉप एक्स्ट्रा है, वो कौन सा टॉप एक्स्ट्रा है, जी, वो है हमारा टॉप एक्स्ट्रा, यहां देखो, यहां पर भी टॉप एक्स्ट्रा था, यहां से यहां हमारा एक टॉप एक टॉप एक्स्ट्रा था, तो उसको, उसका क्या है, वो कितना है, उसने कहा है, वो साइड आप लिख लो लेफ्ट कि आपको पहच जानने में इसी होगा लेफ्ट तीन डग 20 डायेगा शेप कैसे आएगी ऐसे आती है क्योंकि यहां क्यों सपोर्ट पे टॉप एक्स्ट्रा प्रोवाइड करते हैं और आप देख रहे हो इसमें जो ज्यादा रिंफोर्समेंट ह वो कहा है टॉप में ठीक है तो इसको देखो अभी यह शेप उसकी बंडरी है हमें पता है कितना है 800 रखना है तो उसके लिए अभी यह कितनी ही यह कितनी जगह है यह है बारा सो पचास कहां से सपोर्ट से बारा सो पचास कहां है सपोर्ट से लेकिन पीछे वाला भी तो है एन क्योंकि यह पूरा जो सरिय जाएगा यहां तक जा रहा है एंड तक तो वह वह गा 300 300 हमारा पूरा कितना है 600 300 यह हो गया पूरा 600 आगया प्लस 1250 ही आगया यहां से चुरूर रूश e- dropdown यह har parity और cover minus करitt लो 58 मीम का एक तरफ से 8800 minus एक bend है 90-degree का one into 2D करेंगे तो आ गया 1760 है मैं हमारी इसकी cutting length आ गए clear इतना clear हो गया फिर आते हैं bottom extra पे इसको मैं दिखाता हूँ पहले drawing दिख लो bottom extra क्या बोल रहा है bottom extra हमें दिये हुए simple यह आ गया bottom extra 3 नग 20 डाया के कितने 3 नग 20 डाया के तो यहां लिख देते है bottom extra bottom bar 3 नग 20 डाया के हमें L देखो अभी थोड़ा दूर कर दी इसलिए यह 800 यह 800 हमने कह हुए mention है हमें 800 800 यह जो length बनेगी वो same बनेगी top bar की तरह फिर से आपको बता देता हूँ लेकिन फिर में हमें center to center दिया हुए यहां 2950 लेकिन 300 यहां से 300 आ गया 2950 आ गया प्लस 5050 आ गया यहां से यहां तक फिर यहां बचा 300 तो वो अगया 300 तो ओगया 8600 तो इसमें दोनों cutting length कैसे निकले कि इन दोनों को 300 बाइ 600 रेक्टंगल टाइप बीम है तो दोनों तो ऊपर वाला 300 था यह तो cover minus कर लेते हैं यहां से भी 50 mm यहां से भी 50 mm तो कितना बचा 200 mm और 600 है पचास उपर से cover गया 50 नीचे से 500 तो हो गया 200 बाइ 500 का हुक तू दो हुक है तू आ गया 10 डी ही लेते हैं हम हुक के लिए कितना लेते हैं 10 डी 10 डी कितना डाय क्या है स्टीरप का वो कहा है कि 8 mm का बार है 500 के center से आपको provide करना है पूरे बीम में तो हो गया 1400 प्लस एक सुसाट यह करके सबको multiply प्लस करके 1480 mm हमारा इसका आ गया ठीक है इसका cutting length हा गया यहां तक देखना यहां 1400 प्लस एक सुसाट 1560 हा गया माइनस माइनस क्या किया है जो band है एक दो तीन चार पांच पांच band है और practically side पे हम 2D की साबसे करते हैं नहीं तो ऐसे जो theoretically हमारे rule है यह एक 90 डिग्री का एक 90 डिग्री का एक 90 डिग्री का तीन आपके 2D होंगे और दो आपके 3D होंगे लेकिन हम practically side पे 2D करते हैं कि थोड़ा elongation इतना ज़्यादा नहीं होता है clear यहां हो फिर यह बीच में बीम है यहां से यहां तक यहीं हमारा steer up आने वाला junction में तो steer up गुसेगा नहीं इतनी इसानी से वहां इसलिए master ring डाल दिया जाता है अगर डालना हो तो यह देखो 2950 यह आगे 2950 प्लस 550-300 क्या है भी minus 300 यह वाला minus यह पूरा 600 यहां से जाएगा clear यह 600 चला गया फिर आपका यहां से यह 600 जाएगा यह 600 चला गया ठीक 300 यहां से गया क्योंकि यहां तक था 300 वहां से गया और बीच में 600 गया समझächlich कि नहीं समझे मतलब यह पूरा हमारा यहां तक हमें पहुंच मैं तक हमें पहुंच रहा है इसे सेंटर George करे चैंटर ¿कें तो यह 255 नहीं कोँचा तो long weekend का डिस्टेंट उसको 1500 के से हम स्टीरव प्रवाइड कर रहे थे तो आया 45.3 और एक हम एक्स्ट्रा लेते हैं तो हमारी 46 नग स्टीरव लगेंगे कौन सी इस डायग दो सो बाय पांस होगी तो इस तरीके से बीवेस की जाती है आई होप आईडिया लग गया होगा थोड़ा बहुत तो पता चला होगा जब अगले बीम की करेंगे तो और जाधा सीखोगे अगर और जाधा सीखने है अलग से प्लेलिस्ट है बार मेंडिंग स्केडियूल की वो देखो हर चीज रूल बगारा सब पढ़ लो फिर उसके बा